वीडियो की स्टार्टिंग करें अमेरिका के बाजार के साथ में डूजोंस फ्यूचर की बात करें तो अभी के टाइम पर हमें डूजोंस फ्यूचर के अंदर 460 पोइंट की गिरावट देखने को मिल रही है यानकि आज रात जब अमेरिका का बाजार ओपन होगा तो वहाँ पर हमें गेपडाउन ओपनिंग देखने को मिल सकती है बात करें इस गिरावट के पीछे की क्या वज़े देखने को मिल रही है तो कल की दिन इंडिया ने अपने इंफलेशन के नंबर्स डिकलेर किये थी जो की नंबर्स मन्थ उन मन्थ बेसिस पर काफी खराब निकल कर आ यानि कि यूएस ने अपने सितम्बर महिने के इंफलेशन के नंबर्स को डिकलेर कर दिया है और नंबर्स जो निकल कर आए है वो 8.2 प्रतिशत के निकल कर आए है यानि कि इंडिया से तो यूएस के अंदर अभी महेंगाई दर्ब बहुत ज़ादा है लेकिन अवर अगर पर बात करी जाए तो numbers में हमें गिरावट देखने को मिल रही है अगर month on month basis पर US के inflation के data को अगर check करते हैं तो ये देखना बहुत ज़्यादा important होगा कि US का बजार आज रात को जब open होता है तो उसकी closing किस प्रकार से निकल कर आती है अब बात करीब भारतियAY बाजार की तो आज के दिन Nifty के अंदर अगर गिरावट की प्रतीशत को note करें तो लगबख 100 पोइंट की गिरावट आज का अंदर देखने को मिल रही है वहीं अगर bank nifty की बात करें तो bank nifty के अंदर आज के दिन हमें लगबख 500 पोइंट की गिरावट देखने को मिल रही है तो बाजार में गिरावट की पहले की सबसे बड़ी वज़े थी इंडिया के inflation के number जे यहां दोस्तों पीछले तीन सालों में अभी तक का highest inflation यहां पर याने कि भारतिये बाजार के अंदर देखने को मिल रहा है जिसके चलते यहां पर हमें आज के दिन selling pressure देखने को मिल आए और inflation के बढ़ने के कारण हमारी जो Indian currency है जो रूपे है वो continuously weak होते वे देखने को मिल रहा है और इसी को लेकर RBI की तरफ से आज के दिन intervention किया गया याने कि market awards के बीच में ही एक important decisions लिया गया banking sector को लेकर जिस currency आज के दिन NFT bank के अंदर आपको इतनी बड़ी गिरावट देखने को मिली है RBI ask local banks to not build position in offshore market तो यहां पर अब जितनी भी private bank हमें देखने को मलती है market में वो open market में अपनी position से जो non-delirable forward market है वहाँ पर उसे build नहीं कर पाई गया आप देख सकते हैं the reserve bank of India seeking to arrest the rupees light is asking local banks to not build additional position in the non-delirable forward market a move that could lead to offshore volatility याने कि ultimately अगर मैं आपको easy language में बताओ तो यहां पर RBI का कहना है कि जितनी भी private bank है वो अभी यहां पर offshore और market को यहां पर पूरी तरीके से positions बनाने के लिए restrict कर दे याने कि market से liquidity को खतम करना चाहती है RBI और इसी से inflation को control किया जाएगा तो इस news के आने के बाद ही आज की दिन हमें nifty vein के अंदर इतनी बड़ी गिरावट देखने को मिली है बात करी कि कि market अगेन यहां पर हमें crash होते वे देखने को मिल सकता है तो आज की दिन RBI की तरफ से एक और बड़ी update देखने को मिल रही है यहां पर expert की तरफ से माना जा रहा है कि RBI की जो December महिने में MPC की मिटिंग होने वाली है याने की monetary policy committee की जो मिटिंग होने वाली है उसमें RBI अगेन 60 basis point से interest rate को hike कर सकता है और यह decision इसलिए लिया जा सकता है क्योंकि इंडिया का जो inflation से वो कम होने की बजाए continuously हमें बढ़ते वे देखने को मिल रहा है देख सकते हैं even as the latest inflation data for September shows it rising to the 5 month high level experts said the RBI monetary policy committee is expected to continue with its rate hike and may raise up to 60 basis point in December 2022 याने कि ultimately एक चीज़ क्लियर है कि market में short term में volatility अभी पूरी तरीके से खतम नहीं होने वाली है तो यहाँ पर अगर आप investment करना चाते हैं तो एसे fundamental stocks और एसे growth stocks जिनका export काफी अच्छा है IT sector, banking sector, pharma sector वहाँ पर आप निवेश कर सकते हैं जो कि आपको almost 20 to 25% के discounted price पर देखने को मिल रहे हैं यह तो बात होगी market के सेनारियों के बारे में अब बात कर लेती है आज की दिन IT sector company, Mindree ने भी अपने quarter 2 के नतीजे quarter 2 के result को declare कर दिया है Mindree के अंदर आज की दिन अगर गिरावट की प्रतीशत को note करें तो 28 रुपे की गिरावट आज की दिन हमें Mindree के अंदर देखने को मिल रहे है लेकिन Mindree अभी भी अपने support 3300 रुपे के उपर trade करते भी देखने को मिल रहा है जो की एक positive sign है बात करें Mindree के financial result के बारे में तो Mindree ने अपने quarter 2 के result के अंदर 509 करोड रुपे का net profit डेकलेर के आए याने की year on year basis पर company के profit में 27% की जम देखने को मिल रही है लास्ट वीडियो में मैंने आपके साथ में Infosys के quarter 2 के नतीज़े शेर किये जिसमें मैंने आपको बताया कि Infosys की quarter on quarter basis पर तो 4% की जम पे profit में और 18% की जम पे year on year basis के profit में तो यहाँ पर Infosys से अगर हम compare करें माइन्ट्री के result को तो माइन्ट्री के result ओर ज्यादा better हमें देखने को मिल रहे हैं वहीं अगर revenue की बात करी जाए तो 31% की जम हमें माइन्ट्री के revenue के अंदर भी year on year basis पर देखने को मिल रही है बात करी company ने कितना revenue declare के आए quarter 2 के अंदर company ने 3400 करोड रुपे का revenue quarter 2 के अंदर declare के आए जो कि last year के quarter 2 से बात करें तो वहाँ पर company ने 2586 करोड रुपे का revenue declare के आथा तो overall 31.05% की जम company के revenue के अंदर हमें देखने को मिल रही है वही अगर profit की बात करें तो इस बार तो company ने 508 करोड रुपे का profit declare किया है लेकिन अगर last year की बात करें तो company ने 3089 करोड रुपे का profit बनाया था तो overall year on year basis पर नतीजे माइंट्री के बहुती शांदर निकल कर आए है और माइंट्री के जो managing director है chief executive officer जिनका नाम है देवशी चटर जी उनकी तरफ से भी काफी strong statement आते भी देखने को मिल रहा है आप देख सकते हैं our robust performance in the second quarter of the financial year 2020 through market a solid first half of the year यानि की काफी अची growth इनों ने यहाँ पर expect करी थी और उसी के according numbers यहाँ पर देखने को मिल रहे है आती साथ company ने अपनी order book को लेकर भी यहाँ पर update declare करी है तो यहाँ पर company को काफी बड़ा achievement हाथ लगते भी देखने को मिल रहा है क्योंकि company की order काफी ज़्यादा strong देखी जा रही है तो यहाँ पर overall इनोंने अपने चो clients है उनका यहाँ पर details दे रखी है बाइफरकेशन दे रखा है कि company के पास में total 206 अगर आप देखेंगे कि company को जो सबसे ज़्यादा revenue जिन client से generate होता है वो 15 client है जहाँ से company को 1 billion dollar से भी ज़्यादा revenue generate होता है वही company के पास में total 160 है से client है जिन से company को 5 million plus dollar का revenue generate होता है तो काफी अच्छी growth आप यहाँ पर company की देखने को मिल सकती है तो यदि माइंटरी के अंदर निवेश कर रखा है तो कल के दिन आप इस shares के अंदर 3390 रुपे तक का target लेकर चल सकते हैं उमीद है आपको वीडियो और update पसंद आई होगी अगर आपको वीडियो और update पसंद आई है तो इसे like और share करना मत भूलेगा मिलते हैं नेक्स वीडियो में another किसी important update के साथ तब तक के लिए अगर आपने infosys के result वाले वीडियो अभी तक नहीं देखे तो जल्दी से जल्दी आप उस वीडियो को भी check out कर सकते हैं Thank you for watching, have a nice day